कि जैहिंद दोस्तों मैं सिर्म गुप्ता स्वात करता हूँ आपका अपने परवार रोजगार विदंगित पर उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे बहतरीन होंगे जिंदाबाद होंगे एक दमसांदार होंगे एक बार आप सभी प्यार साथी बताएंगे आप सभ तक प्रोपर तरह से पहुंच रही है या नहीं सभी दोस्त कंफर्म करेंगे फिर सुरू करते हैं अपनी क्लास को एकदम बहतरीन और एकदम सांदार तरह से ठीक है जी आज जो हम याप डिसकस करने वाले हैं वह आपका प्रैक्टिस सेट नमर 18 कौन साय जी प्रैक्टिस सेट करने लाइक चीज होती है तो करते भी तो आज आपके मैक्जिमम म्जू को सब्सक्राइब करना है जब हम रोज थोड़ा थोड़ा वैदर करते हैं तो हम एक दिन बहतरीन बन जाते हैं काफित दोस्तों के साथ यह दिक्कत आ रही होगी कि सर हमने परड़ाम बैच से कंपलीट है लेकिन फिर भी जो हमारा स्कोर है वो बढ़ नहीं रहा है तो जब एक स्कोर नहीं बढ़ता है उसके बाद हमें कि रिवीजन मॉक टेस्ट यानि कि डेली कल से ज्यादा मेहनत आज कर तो बढ़ना होता और दीरे-दीरे करके आपका स्कोर भी फाइनल तक बढ़ी है तो आखरी चोड से भी बटर तूट जाता है तो आपको क्या कि लगातार मेहनत करती रहनी यह नहीं सूचना है कि मार्क्स नहीं बढ़ रहे है कुछ भी सब बढ़ेगा पस मेहनत लगाता रखो ठीक है शुरू करते हैं अपनी क्लास को सबसे पहले हमारे जो कॉस्वन अ होती है कंट्रोल ली तो कंट्रोल यह हमारे यहां पर सौट कट की होती है सेंटर अलाइनमेंट की किसकी सेंटर अलाइनमेंट की ठीक है जाएंगी और विंडो प्लस एल जो है यह लॉक यॉर कंप्यूटर आपके कंप्यूटर को लॉक करने के लिए होती है कौन सी विंडो प्लस एल ठीक है साथ में एक चीज करेक्ट करना चाहूंगा कि अभी इससे पहले जब हमने फ्राइडे को क्लास ली थी तो उसमें क्या बिल्कुल सही लिखा कि बाइड़ पॉट्रेट होता है बस मुझसे जो टिक था वो आपको किसमे लेंड़ स्केप पर लग जया था तो आप लोग बहुत अच्छे टाइम से पुराने समय से मुझसे जड़े हुए हैं तो आपको इसमें कंप्यूस होने की जरूती नहीं थ है ना चलिए गलती किसी से भी हो सकती है कोसर नमर वन देखेंगे आज की क्लास का पहला सवाल क्या है कि निम लिकित में से किसे बाइनरी फाइल सवरूप कहा जाता है और एमेस वर्ड के पुराने संस्करन जैसे की वर्ड 297-2003 तक इसका उप्योग किया जाता है क्या होगा बिल्कुल क्या होगा कि विच आफ दा फॉलविंग इच कॉल बाइनरी फाइल फार्मिट एंड इच यूज इन ओल्डर वर्जन्स ऑफ एमेस वर्ड साच एस माइक्रो इसमें हम बहुत जादा परिसान हो जाते हैं कंफ्यूज हो जाते हैं कि कब से कब तक 2003 तक था या पर 2003 से कैसे हम इस पर कंफ्यूज हो जाते हैं तो देखेंगे वर्दी के अफसूल के तहट अगर डॉट डियो सी है मनलों 2003 है या 2003 से पहले का कोई है तो एक्स्टेंशन होगा आपका कौन सा डॉट डियो सी लेकिन अगर आपका फिर गलती इसमें ना इसे काट देंगे आप यहाँ पे तीनों में ही है ना यह टैपिंग एर्र है इसमें इसे काट देंगे थोड़ा सा चले अब यहाँ पर आप देखेंगे कि 2007 से क्या हुआ बदला हुआ एक्स्टेंशन में 2007 से तो MS बर 2007, 2010, 2013, 2016, 2019, 365 इन में जो एक्स्टेंशन है वो होता है डॉट डियो सी एक्स अगर मैं SLX की बात करूँ तो MS एक्सल 2007, 10, 13, 16, 19, 365 डॉट पी टी एक्स होता है पावर पॉइंट का 27, 10, 13, 16, 19, 300 बैसन इन वाले वर्जर्स में 7 के बाद नहीं 7 से अंतर होता है 7 के बाद और 7 से में अगर मैं कहता हूं कि 2007 के बाद एक्स्टेंशन यह और 7 से अगर मैं कहता हूं तो इसी से अपलाई हो गया तो यार्ण रखना इसी से कौन सा 2,007 में भी आपका क्या था बिल्कुल 2007 में भी आपका क्या था है यहाँ पर .docx .xlsx यह वाले थे इसमें बिल्कुल भी confused आपको नहीं होना है ठीक है आगे बढ़ेंगे इसके बाब आपका question number दो कि computer programming में virus जो सब बहुता है virus इसकी full form क्या इसका पूरा नाम क्या होता है बताएंगे सर एक्जाम में बाद बार बार MS Excel 365 के बारे में पूछ रहा है यह नहीं करना है यही चीज है कुछ भी उसमें क्या है अलग नहीं है यही चीज है बस वर्दन का नाम आपको चेंज कर देता है कि बताओ Microsoft Excel 365 में सेव करने की सौटकर क्या होगी वही होगी चेंज नहीं होगी वाइरस के आपके फिल्फॉर्म क्या होती है तो वाइटल इंफर्मेशन बताएंगे क्या होगी आपके यहापर वाइटल इंफर्मेशन रिसोर्स इंटर सीज होगी आप देखेंगे यहाँ पर कि वाइटल इंटर्चेंज मतलबी नहीं है रिकागनाइज मतलबी नहीं है रिकॉर्ड नहीं क्या होगा ऑप्सन भी इसदा राइट अंसर अगर इस पिरकार की आपको फिल्फॉर्म याद नहीं भी है तो कोई समस्य नहीं है आप इन्हें ऑप्सन इलिमिनेशन के थू कर सकते हैं ना चलिए आगे देखेंगे अगला आपका अब इस से रिलेटेड क्या है आपके यहाँ पर हमारा फॉल्फॉर्म था अगर मैं आपसे बात करता हूं अर्पानेट की फिल्फॉर्म क्या होगी तो एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजनसी नेटवर्क और यह जितनी भी फिल्फॉर्म लिखी हुई है सबी के सबी फिल्फॉर्म आपकी आपकी हम कहा सकते हैं कि दिल्ली पुलिस 2020 दिल्ली पुलिस 2022 इनमें भर भर के यहां से आपके उसन पूचे गई और यही फिल्फॉर्म सा आपकी बार बार रिपीट हुई काफी सारे एक्जाम्स में तो मॉस्ट इंपोर्टेंट जो हो सकती है वो वाली है अमेरिकन स्टेंडर कोड फॉर इंफॉर्मिस इंटर्चेंज एसी डबल आई और आपके अर्पानेट की एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट इजन्सी नेटवर्क अगर मैं बात करदें डबलू डबलू की तो वर्डब रडब टीम बनसली ने नैंटीन येट्टीनएट ने इसे किया था ठीक है चलो www.w4.w अगर हो तो इसकी फिल्फर्म क्या होती है तो World Wide Web Warm होती है www.wc की फिल्फर्म क्या होगी तो World Wide Web Consortium होगी IP की फिल्फर्म, Internet Protocol और आपकी TCP की फिल्फर्म, Transmission Control Protocol STTP की फिल्फर्म, आपकी Hyper Tax Transfer Protocol और STTP S में जो S होता है, इसका मतलब होता है Secure तो यह सभी की सभी Important है, यह आपको याद होनी होनी चाहिए किसी भी परकार का इनमें आपको 1% का है कि Doubt भी ना हो, Confusion भी ना हो यह फिल्फर्म सापको बहुत ही अच्छी सरहती होनी चाहिए बिना Option के आपने ठीक करबा, इतनी अच्छी से ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अगला देखेंगे, कि 2010 में निम्न में से, MS Word 2010 में निम्न में से Keyboard shortcut key का उपयोग paragraph spacing को 1.5 line spacing में बदलने के लिए किया जाता है इसे हम कहते है, इसे हम कहते है, यापर line spacing के लिए है बहुत बड़ी है, बहुत अच्छे मित्वाई है न, तो आप देखेंगे, यह है line and spacing, अब यह line and spacing कितनी रखनी है, ठीक है तो 1.5 line spacing के लिए आपके जो shortcut की होती है, वो होती है, वो होती है, वो होती है, आपके आपर control प्लस 5, यह option में कहाँ पर मिलता है line and spacing का, तो आप कहेंगे भईया, होम menu में, होम menu में, जब हम क्लिक करते हैं, तो होम menu के बाद, आपको कौनसा option मिलता है, होम menu में, पैराग्रा गरूप और इस paragraph group के अंदर हमें कौन सा option मिलेगा, तो line and spacing का option मिलेगा, कौन सा, line and spacing का option हमें यहापर, मिल जाता है, ठीक है, और कौन कौन से मिलते हैं, बताएगा कोई मुझे, कोई ऐसा भाई है हमारा, जिसे, जिसे बिना option के सारे याद हूँ कि भईया, paragraph के अंदर यह य ठीक है, लिखना नहीं है, मैं आपको directly बोलके, मेरे साथ बोलिएगा आप कि home menu में सबसे पहले आता है, clip board group command कौन सा, clip board group command और clip board group command के अंदर चार option होते हैं, कौन कौन से, cut, copy, paste, format printer, cut, control, x, copy, control, c, paste, control, v, और shift, insert भी आपकी paste के लिए होती है, format printer, format printer पर जब हम किलिक करते है तो हमारा करदर किसमें बदल जाता है, ब्रस में बदल जाता है, format को copy करने की shortcut की control plus shift plus c, और format को paste करने की shortcut की control plus shift plus v, इसके बागा अगर हम चले आपकी font में, तो home menu के font group command में हमें क्या मिलेगा, font का size, font का आपका style change करने के लिए bold control v, italic control i, underline control u, double underline control plus shift plus d, आपका underline without space control plus shift plus w to, sub script control is equal to, super script control plus, control plus shift plus plus हो जाएगी, आपका increase font size जो होता है, हमारा drop down list के जरिए, तो control plus shift plus greater than, decrease font size control plus shift plus less than, change case की shortcut की क्या होगी, बता दे एक बार है न, change case की आपके shortcut की यहापर क्या होगी, एक बार बताएंगे, बताएंगे, change case की आपकी क्या होती है, shortcut की और कितने प्रकार का change case हमारा होता है, पांच प्रकार का होता है, shift plus F3 की shortcut की होती है, कौन-कौन से change case होती है, upper case, lower case, sentence case, capitalize each word या फर इसी को हम title case भी कह देते हैं, और एक आपका होता है, यहापर कौन सा, एक हमारा यहापर होता है, पंगल केいうこと के क्या क्या है, तो याद रखीगा, टॉंगल केस क्या है, मैंने प्रणाम पहद में कुछ और बताए ताबर मैं से update कर रहा हूँ, तो याद रखना आप कि टॉंगल केसे अप देखते हम आपना, तो कुछ ऐसा दिखाई देता है, ठीक है, लेकिन हूँता क्या ह कि यह होता क्या है इस से आप याद रखीयेगा कि 2023 कर दीता हैdef तर फार आपर लेटर को स्मॉल पर कर दीता है स्मॉल लेटर को हपर कर दीता है इसे मैं अपडेट कर रहा हूं से समझेगा स्मॉल लेटर खुर्ड टे GROW लेट हुआ अपर कर दीता है अगर मैं आप से कहूं अगर मैं आप से कहूं यहां पर मैं आपको हैं Madden zero में यहां पर आपको को हैं तर नद इन टिक है टारगेटब एए धिल्लीज पिलिस बताए इससे आप अगर आप इस-पे ट्रोंवल किस का इस्तों करते हैं तो नह очioso जायगा बताएंगे ठीक है पहले मैंने आपको जताया था कि पहला अक्षर क्या होगा पहला चर आपका कैपिटल बाग क्वेल आक्षर आपका इसमाल बागी अभी कैपिटल नहीं यहां पर मैं चेंज कर रहा हूं मैं यह कह रहा हुँ कि जो आपका लिखा है अगर आप उस कि छिली मिरे में 8 कोप्री से और क्या है और उसी पर लगातर मेिनत करते रहा दस भी हो जाएंगे और क्या चाहते हो दी अच्छा एसकूर है जहां और लोग तीन चार पांच कर पारें छे कर पारें आप वहां पर आठ कर रहे हैं तो एक अच्छा इसकूर है संतुस्ट रही है ना चले हम देखेंगे टारगेट दिल्ली पुलिस तो यहां पर हो जाएगा स्मॉल और बाकी के क्या हो जाएंगे एपिटल है तो हम यहापर क्या करेंगे पुलिस में सभी इसमॉल कर देंगे यानिकि जस्ट क्या कर दिता है आपका यह आपर किलियर है चलो आगे बढ़ेंगे इसके बाद कंट्रोल प्लस वन आपकी शॉटकट की होती है सिंगल लाइन स्पेसिंग की कंट्रोल प्लस टू होती है डबल लाइन स्पेस कंट्रोल प्लस फाइव होती है 1.5 लाइन स्पेस और कंट्रोल प्लस एंटर होती है आपकी पेज ब्रेक की सॉटकट की बताएंगे पेज ब्रेक का अप्शन में कहां मिलता है ठीक है भाई चलिए मैंने आपका message देख लिया है बताएंगे आप कि control enter का option में कहां पर देखने के लिए मिलता है यानि कि page break का option में कहां मिलता है किस menu में मिलता है बहुत अच्छी answer आच चुका है कि insert में कहां पर insert menu में page break का option हमारे पास होता है pages group command में हम बात करें थे कि paragraph group command में कहके मिलता है तो आपका left, right, center और justify alignment, increase, indent, decrease, indent, sort हो गया आपका setting का option हो गया आपका और हम यहां पर बात करते हैं आपका setting के बाद में border का option हो गया आपका यह सारी option में कहां मिल जाते हैं यह सारी option आपको paragraph group command मिलते हैं question number 4 बताएंगे सारे 3 इंच की floppy disk की छमता capacity क्या है what is the capacity of 3.5, 3.5 बिल्कुल चलिए बताएंगे क्या होगा सारे 3 इंच की floppy disk होती है यह कितनी आपकी, कितने MB की होती है तो याद रखना most important सवाल है 1.44 MB की होती है कितनी 1.44 MB की अगला देखेंगे question number 5 कि worldwide web का विक्रास development निमले कितमे से किस वर्से में हुआ था यह question दिल्ली पुलिस 2022 में पूछ चुकी है यानि कि just एक साल पहले और मैंने अभी आपको capsule में इसका revision कराया था अगर आपको याद हो बहुत अच्छे से ओपके कहांगे कि 1989 में ने कब 1989 में किस ने किया था बताएंगे आप किस ने किया था और किस ने किया था यह सभालवी 27 अगस्त 27 अगस्त 23 में पेपर हुआ आपका जस्ट एक महीने पहले paper हुआ आपका junior assistant का एक cut in paper हुआ जिसमें आप से पूचआए कि ड़ड़व ड़व बताएंगे कि एक MSWD document को print करते समय हम print होने वाली copy की संख्या set कर सकते हैं default रूप से आपके document की copy होगी कितनी होगी है न और यह को सन भी पूछा है while printing an MSWD document we can set the number of copies to be printed by default your document is blank will be copied बताएंगे अपने आप automatic कितनी होगी जब भी आप जब भी आप क्या करते हैं जब भी आप अपना print निकालते एक फेज़िगी अपने आप एक ही कॉंपी निकलते हैं अगर आप फोटो कॉंपी करांती जाते हैं तो एक कॉंपी अपने आप निकलेगी आप चाहें तो इस नमर को बढ़ा सकते हैं अपने ठीक है चलो इसके बाद अगला सवाल देखेंगे एमस वर्ड में रूलर के बारे में निम्लिकित मैसे कौन सा कतन गलत है इसी परकार के सवाल जाद आएंगे ठीक है इस परकार के सवाल यह तो ठीक है फिर भी लेकिन ऐसे आपके वन लाइन सवाल सायद अब कम आए इस बा आपसे पूछ लेगा कि बताएं कौन सा इसमें मैचिंग करने के लिए आ जाएगा सिंबल आ जाएगा कि यह वाले लोगों किस चीज का है तो ऐसे सवालों पर आपको कौन से पर पकड़ बनानी ही बनानी होगी ठीक है तो आप कहेंगे बहुत ही आसाने सर कोई दिक्कत नह ही फॉन्ट इस्टायल को जो बदलने में मदद है वो कौन करता है मारा फॉन्ट गूर्प कमांड मिल करता है तो उसका राइट इंसर क्या हो जाएगा और इसी के साथ मैं बताऊंगा कि कल की इसके बाद आप लोगों ने गलती की मौक में कहीं पर सवाल आया था कि सर किसी वरक सीट का बाई डिफॉल्ल नीम क्या होता है और आप लोगों ने वहां पर क्या गड़बड़ी करी आपने अंसर दिया सीट बन क्या मैं जान सकता हूं क्यों दिया जुन्हों ने इस सवाल को गलत किया वो ही क्या है वो ही आपके दस में से नो करबाए दरवाई जात दर बचों ने दस में से दस करें भाई मेरे समझिएगा आप बात को कि जो MSXL की फाइल होती है वो एक वरक बुक होती है और जब भी हम किसी वरक बुक है यानि करें की MSXL की किसी फाइल में जब काम करते हैं तो अपने आप जो सOoh किया होता है ओटो में एक्स्ट की फायल का डोब डिफॉल निम बुक बन लेकिन जो वरक सीट होती है जो तरह पीज होता है उसका नाम होता है सीट वन सीट टू समझ यह का गलती नहीं करने और यह जो सीट वन सीट टू है इसका maximum 31, कितने 31 अक्षर का ही आपका ये इसका नाम हो सकता है अगला देखेंगे question number 9 ऐसे सवाल मैंने आपको अभी बहुत अच्छे से सिखाए है आपका बरिस्रम 2.0 में आपने देखा होगा है ना, चले क्या है कि cell A5 में formula is equal to A3 plus B4 पर विचार करें यदि cell A5 को E9 में copy और paste किया जाता है तो cell E9 में formula क्या होगा है ना, ये वाले सवाल मैंने आपको बहुत अच्छे से बताए मैंने तो seat 1 ही लगाया था बहुत अच्छा काम किया है ना, चली सर आपका टेलीगरम भाई, मेरा personal कोई टेलीगरम चैनल नहीं है बिकाज हम RWA family के है RWA family हमारी तो रोजगार विदंकित एपलीगे रोजगार विदंकित का जो टेलीगरम गरूप है वो है हमारा गरूप ठीक है और साथ में आप देखेंगे कि अगर आपको मुझसे कोई डाउट पूछना है तो परिसरम 2.0 बेच जिन बच्चों ने लिया है वो टाउट गुरूप से जड़े हुए है वहां से आप पूछ सकते हो भाईया हमने तो परिसरम 2.0 बेच नहीं लिया आप हमारी कॉलिंग टिम को कॉल करो उनके जरीए आप हमसे कॉंटक कर सकते हो भाईया वो फॉन नहीं उठाते अब क्या किया जाए तो फिर आप मेरी सिवम गुपता RW करके Instagram आइडिये वहां पर आप मेसेज कर सकते हैं और वहां पर मैं आपको रिप्लाई कर पाऊँगा लेकिन कोसन भाई पूछेगा जो जैनुवन हो प्लीस भाई ठक चुकाओं में प्लीस ऐसा मत करिएगा है न चलो आगे देखेंगे तो क्या होगा इसका A3 प्लस B4 पर विचार करें देखो A5 सेल में इससे करने का अच्छा तरीका ये है A5 सेल में क्या लिखा है आपका A3 प्लस B4 A3 प्लस B4 ठीक है जो भी आपका genuine doubt है वो आप पूछिए PDF काम लेगी आज ये बाली किलास होगी या नहीं होगी भाई ये चीज़े हमारी नहीं होती है टेक्निकल टीम का काम होता है हो सकता है सायद आप लोगों को बुरा लगे थोड़ा सा लेकिन आपको ये चीज़ समझ नहीं होगी म reply सभी को कर देता हूँ लेकिन दिक्कत होती है से क्योंकि बहुत ज्यादा message हो जाते है और अगर हम ऐसे जबाब देंगे तो फिर हम आपके content पर काम नहीं कर पाएंगे इसलिए आप वो doubt पूछें जो आप कहीं पर clear नहीं कर पारें जो आपको Google पर भी नहीं मिल रहा है जो आपको कोई दोस्त नहीं के लिए कर बार है वो doubt आप हम से पूछें आपका स्वागत है लेकिन अगर आप कहेंगे कि like share and subscribe तो भाई दिक्कत होती है वहाँ पर फिर ठीक है चलो अब हम देखेंगे a5 तो यहाँ पर देखो a का a रहा और यहाँ पर 5 से क्या है तीन कर दिया यानि कि minus का 2 कर दिया ठीक है इस वाले में क्या है यहाँ पर plus 1 कर रहे है और यहाँ पर आपका minus 1 कर रहे है अब आप देखेंगे कि अगर हम इसे कहाँ पर e9 में कॉंपी करते है अब देखिए आइन में है जब हम यहां पर कॉंपी करते हैं इसे तो एका रखा था और यहां पर आपकेर दो यहां पर आपका जैसका रैक्सर बहुत ही भण लगा데 है आपको जिस जबन फैन होता है वैसी जबना सवाल है सांदर सवाल है इसमें बच्चे बहुत ज़्याधा कन्विश होते हैं यह सोसते हैं कि अकर यह है क्या है ना अच्छा एक ही जोरा थे एक सवाल आप लोगों को परसान कर रहा है जो मेरे पास अलग जगा पर आया टेलेग्राम गुरूप में काफी दोस्तों ने पूछा और काफी दोस्तों ने वो मुझसे पूछा इंस्टाग्राम पर क्या देखो अब ये तो हमारा क्या था ये तो इसवाले फॉर्मूले को ऐसे ऐसे कर दिया अगर मैं आप से कहू हुँ यह एक formula है आपका sell A1 में sell A1 में एक formula हमने लिखा कि dollar B dollar 2 plus dollar C dollar 5 माल लिजे ये इस वाले formula को अगर हम इस वाले formula को अगर हम या पे E10 में copy करते हैं तो answer क्या आएगा इस वाले formula को अगर हम हमने ये formula A1 में लिखा और इस formula को हम क्या करते है ये 10 में copy करते है तो answer क्या आएगा समझ येगा बात को है ना बिल्कुल है ना तो यहाँ पर क्या होगा तो इससे हम कहते हैं आपका क्या absolute cell reference ये क्या है जी इसमें क्या है जब हम dollar लगा देते हैं इसका मतलब क्या अगर आप इसे कहीं पर change करोगे पेस्ट करोगे तो ये बदलेगा नहीं ऐसा का ऐसा ही रहेगा कैसे तो जब आप इसमें करेंगे से paste तो इसका answer यही रहेगा कुछ भी नहीं करना जैसा है वैसा का पैसा उतार दो अगर आपको रोव और सेल इन सभी चीज़ों से पहले क्या है अगर आपको इन सभी से पहले डॉलर लगा हुए मिल रहा है इसका मतलब यहीं अंसर होगा चेंज नहीं होगा समझ येगा इस बात को नहीं इसमें बहुत जादिक्कत हो इती तो चेंज नहीं अंसर देंगे तो काफी दोस्तों का जो इसका अंसर आएगा वह आएगा यह और आने लगा होगा बताएंगे किन्ने दोस्तों का आ रहा है वेरी गुड बहुत अच्छे आने लगे हैं अंसर चलिए अब कोई जा कि फोटू कहें चेकें जी मती बारल कद्दियों कि जी देखो गुरू जी ने गलत लगा रखो भाई जान पूचके लगाया है ठीक है चलो हैना क्योंकि तस्वीरा बोलती नहीं है नहीं तो पता चल आप गलती कहां पर करते हैं उस चीज़ को समझिएगा कि फेक्तोरियल आपका जीन चांट originated पांच जो लोग 126 इन सर देते हैं वह क्या करते हैं वेख्यकोरी जीरो की वैल्यू जीरो और gefैक्टोरीयल टीनिक भली तो आप देखेंगे कि आपका जो फैक्टोरियल 0 होता है इसकी वैल्यू कितनी होती है फैक्टोरियल 0 की वैल्यू आपकी 1 होती है कितनी इसे आपको याद रखना है फैक्टोरियल फैक्टोरियल और कितना दिया 3 तीन की वैल्यू क्या होगे तो 3 गोना 2 गोना 1 तीन गुणा दो गुणा एक यह हो जाएगी आपकी छे कितनी हो जाएगी छे इसके बाद आप देखेंगे factorial factorial क्या है आपका 5 इसकी value क्या होती है तो 5 गुणा 4 गुणा 3 गुणा 2 गुणा 1 इसकी value क्या हो जाएगे 120 इन तीनों को छोड़ देंगे तो 127 ठीक है अब एक और सवाल आपको दिक्कत करता है आप लोगों को कहा कहा दिक्कत होती है आप लोगों को कहा कहा दिक्कत होती है वो मुझे पता है कैसे देखो एक और सवाल में आपको देता हूँ बताना इसका अंसर क्या होगा is equal to fact बताएं इसका अंसर क्या आएगा बताएं इसका अंसर क्या आएगा क्या इसका अंसर 96 तो नहीं आ रहा आप लोगों का और कल में आप सभी लोगों के लिए कल में आप सभी लोगों के लिए साम 5 वजए एक रड़नीती वाली वीडियो लेकर के आने वाला हूँ जिसमें मैं आपको ये बताऊँगा कि जो 40 दिन हमारे बच रही है इन 40 दिनों में इन 40 दिनों में आप कैसे कम्पूटर में 10 में से 10 कर सकते हो आपने परिजम 2.0 बैच नहीं खरीदा कोई समस्या नहीं है आपने अभी तक कम्पूटर नहीं पड़ा इन्तियार कर रहे थे कोई दिक्कत नहीं है क्या भी भी आ सकते हैं बिल्कुल उसके लिए कल साम 5 बजे में वीडियो लेकर के आने वाला उससे जरूर जुडियेगा उसमें मैं जरूर बताऊँगा ठीक है इसका अंसर काफी दोस्तों का क्या आता है क्या है ये नहीं होगा हम पहले जब भी किस चीज़ को सॉल्व करते हैं पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं और ये क्या होगा ब्रैकेट को जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू आपकी बचेगी फैक्टोरियल वन और factorial 1 की value क्या होगी 1 ही होगी तो इसका answer क्या होगा इसका answer एक आएगा समझिएगा इस बात को जादा तर बच्चे इसमें क्या कर देते हैं 96 कर देते हैं जो की नहीं करना है ठीक है जो की नहीं करना है यहाँ पर पहले आपको इसे solve करना उसके बाद तो factorial 1 इसका answer होगा clear है चले आगे बढ़ेंगे इसके बाद इसके बाद आप आगे दिखेंगे question number 11 कि MS Excel 2010 में blank function यह गिनता है कि list of argument में कितने value है यानि कि इन में से वह कौन सा formula है जो की क्या गिनता है जी कितनी आपके आपर सेल में भरा हुआ है किसमें कितनी सेल में content भरा हुआ है यह बताता है बताएंगी ठीक है जी अभी बताये दियो सही कह रहे हो अब बताये रहे हो ठीक है क्या होगा इसका right answer चलिए नहीं इस वाई आप गलती कर रहे हैं आप कहीं नहीं चेक करेंगा देखो मैं आपको दिखा देता हूँ है अपने class धंग से देखी नहीं होगी वो formula कुछ और जरूर होगा देखे मैंने याप एक्सल open किया ठीक है मैं आपको दिखा देता हूँ 24 नहीं होगा उसका answer मैं याप देखाता हूँ ठीक एक्सल हमने open किया ठीक है अब आप इस एक्सल में देखेगा मैंने यापर formula लिखा क्या is equal to fact bracket start 5-4 bracket बंद ठीक है यही formula है आपका दिख रहे हैं आप सभी को यही formula है enter बटन दबाएंगे क्या answer आएगा एक answer आएगा 24 नहीं बताया है मैंने वो सवाल कुछ और हो सकता है वहाँ पर आपका 24 होगा यह नहीं होगा ऐसे ही आपका factorial 0 की value कितनी होती है factorial 0 की value आपकी कितनी होती है तो यह 1 होती है कितनी होती है एक होती है ठीक है चलो इसके बाद हम बात करते हैं इस वाले formula की यहां पर कौन सा formula है जो काम करता है तो कांटा का formula होता है कांटा देखो count family के 4 पांच सदस है कितने जो count formula है इस फेमिली के 4 पांच आपके क्या है सदस से है और ये सदसे क्या काम करते हैं ये चारपां जो सदसे कौन कौन से पहले सदसे होगा नाम देखो तो एक तो है भईया काउंट ठीक है ये काउंट है तो ये तो है फैमिली के हैड ठीक है हम कहा सकते है कि ये पतनी जी है ये पती सिरी है ठीक है, इसके बाद इनके क्या है, इनके बच्चे हैं कुछ कैसे, तो एक है आपका यहाँ पर count, count if करके, एक फर्मूला होता है, आपका count if करके, और एक फर्मूला आपका होता है count blank करके, यह एक ही family के चार सदस हैं, कितने, यह एक ही family के आपके चार सदस हैं, और यहाँ से आप से कुछन पूछ लेता है कैसे कैसे पूछेगा जी क्या क्या पूछेगा जी तो ध्यान दीजिएगा चारों में अंतर क्या है कहां पर क्या अंतर जो count का formula है यह only numbers क्या है यह सिर्फ और सिर्फ numbers को क्या करता है आपका यह आपर यह सिर्फ उन्हें सेल को बताएगा जिनमें क्या है नंबर्स भरी होंगी है ना जिनमें आपकी नंबर्स की संख्या आपकी भरी होगी यह सिर्फ उन्हें बताएगा ठीक है अब यह हो गया काउंटा का क्या करेगा तो यह नौन बिलेंक सेल को काउंट करेगा क्या नौन बि सब लेकर कर चलता है इस अरी कुपन को फिरी चलना है थो कॉंट कि यह पर कि रैंज देने के बाद में यह आपकाज मा बहूत बड़ा आपका अपका टेटा है उस में तेखना चाथ ऑफ पचास संख्या कितने कॉलम में लिक्षी हुई है यह उसे बताता है ठीक है और काउंट बिलेंक तो खाली डिब्बों की संख्या को काउंट करता है खाली सेल को काउंट करके बताता है कि इतनी रेंज में काउंट इतनी रेंज में आपका करके बताता है ठीक है किलियर या नहीं भाई एक बर सीलिंग वाला बिल्कुल बता दूँगा भाई कॉंपिपेस्ट मत करो बिल्कुल बता दूँगा ठीक है चलो सीलिंग वाला फॉर्मूला देख लिते हैं जी ज thé另 ऐला फ़र्मूला क्या है देखो कि इतुएस बताव जो सीलिंग है तो सीलिंग सबस्टा मिलता जुलता है कैसे सीलन और सीलन भीया कहा पे आती है सब्ऽिया इलुक शरकाय नौगरी पूरान का मनुदभ होगा कि 84 से जस्ट बढ़ी वो संख्या जो कि 5 से पूरी तरह क्या हो विभादящी ओू क्या है पूरी तरह आपके बात जो 84 से उपर की बढ़ी संख्या तो 84 से बढ़ी कौन ची संख्या एसी वह जी 85 जोकि Case 5 से आपकी जा रही है तो क्या हो जाएगा पिछे eighte s अगर अगर इस पॉर्मूलिय एक इस्वारूरो सी लिंग 84 कौमा चार boost हुथा तब हम क्या करते यह तो पूरा-पूरा जा रहा तो इसका अंजर 84 ही हो जाता क्या हो जाता 84 है हो जाता अगर इसकी जगह पर हम floor formula का use करते तो यह floor कहां पर होता है ground floor पर ठीक है नीचे की तरफ यहां पर मैंने लखा 84 ठीक है और यहां पर मैंने लगाया 5 तो अब क्या है 84 से छोटी वो संक्या जो 5 से जाए आपकी तो क्या हो जाएगा answer 80 हो जाएगा क्या हो जाएगा 80 और अगर आपको मिलता ही 80 है 80,5 तो answer क्या आएगा तो 80 आएगा ठीक है इसी बात में आपका previous year का question मैं आपसे पूछ रहा हूँ आप इसका answer बताएंगे कि is equal to ceiling is equal to ceiling 3,3 plus floor 4,4 बताएं इसका right answer क्या होगा और यह आपसे previous year में पूछा गया question है तो आप समझ सकते हैं कि important है बताएंगे इसका answer क्या आएगा sir please जल्दी कराएगे भाईया देखो अगर आपको जल्दी ही करना है तो आप एक चीज़ समझ सकते हैं बिलकुल आप मैं जानता हूँ कि समय कीमती है लेकिन आप सिर्फ 20 सवाल ने करो 20 से बहुत जादा चीज़ा कर रहे हो मैंने लास्ट आपको जो फ्रैडो को प्रैक्टिस सेडल लिए आप 20 मिनट में 20 सवाल करा दिये उसमें सिर्फ 20 सी कि आप यहाँ पर आप उस 20 की जहायता से complete syllabus को revise कर पा रहे हो है ना आप अलग से revision मत करो मैं हूँ मैं revise कराऊंगा याद कराऊंगा सब कुछ मुझ में छोड़ दो और बहतरी नतरह से करो क्या होगा सका right answer तो 3 प्लस 4 इसगल टू 7 ठीक है जी अगला सवाल देखेंगे कि भारत में इंट्रनेट के शुरूआत कभ होई थी तो 15 अगस्त उनुस्ट कि चनवे 11 अगस्त उनिस सब चनवे 8 अगस्त नौ अगस्त कभ ठीक है very good क्या होगा तो आप कहिंगे कि भाईया जो भारत में आपकी इंटरमेट के सुरुवात है 15 अगर 1995 होई थी किस ने की थी किस कमपनी के द्वारा की गई थी बताएंगे एक बार चलिए ठीक है क्या होगा इसका राइट अंसर तो आप कहेंगे भीया VSNL, B नहीं B for बकरी नहीं B for बकरी नहीं होगा क्या होगा B for tay वकील होगा ठीक है तो VSNL यानि कि विदेश संचार निगम लिमिट्ड क्या है इसकी फुल्फरम क्या है आपकी VSNL की तो विदेश संचार निगम लिमिट्ड और VSNL की क्या होती फुल्फरम बकरी वाली की BSNL तो भारत संचार ने करने पिछेट ठीक है चलो आगे बढ़ेंगे अगला सवाल आपका कि निम लिकित में से कौन सा विकल इंटरनेट द्वारा पिर्दान की जाने वाली सर्विस नहीं है इन में से कौन सा अप्सिन है जो कि इंटरनेट से उसका रिलेशन कोई यहां पर नही कॉपी पेस्ट ना करें किरप्या करके ठीक है चलो आगे देखेंगे क्या होगा इसका राइट अंसर इनमें से कौन सा ऐसा है जिसका सम्बंद नेट से नहीं भाई इमेल नेट के में नहीं बेज़ा जाएगा वल्डवाइडवा पूरा नेट परी टिका हुए फाइल ट्र की इमे भड में टेक्स्के लाइन की लेफ्ट मार्जन पर ले जाने के लिए किस इंडेंट गव्यों किया जाता है और इसकी mini गूंने sogenan to the left अगर मैं आप से बात करूँ किया वोगी तो वह उतिया आपकी control प्लस shift प्लस T आप कहेंगे भाई हमें कबूंध में समझ मैं कि अपकी हें गाओ में इंडेन पर पबनी रहेगे जा पर है बाकी की इस तरह से हो जाती है यह होता है हमारा है आपर हेंगिंग इंडेंट किलियर है आगे बढ़ेंगे अगला सवाल आपका कोशन नमर 15 किन्यम लिकित में से कौन से चिन्न ऐसा है जिसका प्रियोग किसी भी फॉर्मूली थीक है चलो आगे बढ़ेंगे बराबर का सायर आच्छा रेंज को हम सेल रेंज को हम किसे दिनोड करते हैं तो komm Awon के सायर से कैसे जो रेंज का आपको ऊफ़न उसे घरन करते हैं कोल्इूं से ठीक है इसके गर मैं आपसे कहूं चलीए है ना चलिए आगे दे tracing सब्सक्राइब करेंगे को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करता है तो क्या होगा इसका राइट टुड़ी है ठीक है जो आज की डे टेंट टाइम दौनों बताता है वो कौन सा है वह नाओ है डे टेंट टाइम जो दोनों बताता है वो क्या है वो नाओ है को सब्सक्राइब बिरवाव नहीं पढ़ेगा इनमें से किस इससे CPU से भाई बिना CPU के तो मतलब ही नहीं है रेम बिल्कुल पड़ेगा हाइड इसकी स्पीड बिल्कुल पड़ेगा लेकिन जो ग्राफिक्स काड का आकार है इससे क्या है बहुत ज्यादा फरक यहां पर नहीं पड़ता है तो इसलिए इसका जो राइट अंसर वो क्या हो सब्सक्राइब को सब्सक्राइड नहीं मिल्ता याणि कि जब हम हम जब क्रिsto पूस्रे देने जाते हैं ज हम भिंडेंड है जर्व हम हम बिंडेंडे नहीं जब undergoing मेंसे कौन सा अप्सन नहीं मिलता भाई्या देखो तो काफी सारे दोस्त मुझे से पूछते हैं रिक्वेस्ट क्या कर रहे हैं देखाना भाई निवेदन कर रहे हो हाथ जोड़े लेकिन क्या आपका डाउट क्या है वो तो बता है आप कमेंट वक्स में छोड़ दीजेगा हम देख लेंगे ठीक है इसका राइट अंसर क्या अगर आपके घर पर आएंगे तो आप मना नहीं करोगे इसलिए अब हमारा जो घर है वो पूरे यूपी में सब जगह हो चुका है क्योंकि हम यह सिनातान करके कह सकते हैं कि हर सहर में हमारा क्या है एक भाई रहता है हमारी फेमिली रहती है ठीक है क्योंकि आप सभी आड़ मिलने आही जाएगा ठीक है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है आगे बढ़ेंगे अगला क्या है कि सुरक्षे संचार की आवसिकता तब होती है जब दो पक्ष इंटरनेट के माद्य हम से संचार कर रहे हूं और वे नहीं चाहते कि कोई तीसरा पक्ष उनके बीच अवरोध दूत्पन ने करें कितनी बड़ी बात है जब दो लोग आपस में बात कर रहे हैं जब दो लोग आपके आपस में बात कर रहे हैं तो हम नहीं चाहते कि को तीसरा पक्ष हमारी बात्चीत को सुने पड़े तो वहाँ पर आपका किस चीज का इस्तमाल किया जाता है है ना है कि सुरक्षित संचार की आवसित्ता तब हो इति मैं बात की आपे सिंचार कर रहे हैं विचiete कर रहें दो पक्षिट ठीक है चलो और यह नहीं चाहते कि तीसरा पक्षा आगर के उनके बीच में अवरोध दुत्पन करें तो कौन सी सुरक्षित संचार की विशिस्ता है यहां पर यह विशिस्ता किसकी है तो आप कहेंगे भईया confidentiality के यह अपर accuracy का संब्द नहीं है इसका जो right answer है वो क्या हो जाएगा only question number 20 और लास्ट question आज की ग्लास का विया है उपकरन या प्रोग्राम जो computer को telephone और cable line ओप data संचारित करने में सक्षम मनाता है क्या कहलाता है तो device the program that enables computer transmit data over telephone and cable lines is called क्या होगा इसका right answer बिल्कुल confirm करेंगे इस सवाल का जो right answer वो आप कहना पर क्या होने वाला है बहुत अच्छे तो काफे सारे दोस्तों बिल्कुल सभी अंसर दे रहे हैं क्या होगा modem है अब आप बताएं कि modem की full form क्या होती है जो modem है इसकी full form क्या होती है तो याद रखिएगा modem एक input output और networking सब तीनों परकार की device और इसकी full form में यह होती है modulator and demodulator इसका काम क्या होता है तो इसका काम आपका होता है या पर analog signal को digital signal में और digital signal को analog signal में convert करना ठीक है जी तो यह थी आपके आज class जो monitor है इसका घर का नाम होता है video visual display unit और यह आपका soft copy output का उधारन है जो यह mouse चाचा जी है इनका विसकार किया था Douglas एंजल बाटने किसने Douglas एंजल बाटने और यह एक पिरकार के क्या है यह एक पिरकार के आपके यहाँ पर इंपट डिवाई से ठीक है यह आपके लिए question of the day आपका homework वाला question तो सभी दोस्त इक बार जरूर बताईएगा आपको आज की class कैसी लगी आपका score कितना रहा और कल वाली class से जरूर जुड़िएगा साम पांच बजे आने वाली है जिसमें कि मैं आपको बताऊंगा उस class को जो भी सेर वगर आप ETC कर दकते हों कर दिजिएगा otherwise आपका मन ठीक है तो मिलते हैं आपका कल की class में एक नए एक सांदार सेसन के साथ बहतरीन को सनों के संकलन के साथ इसकोर जरूर बताना अपना कितनी कुछ चीज़ों नहीं आपने यासाशी की क्या आपका से revision होता है य हिंदे हैं आपका इसकोर अजर जबसे आपका बेह मिलते हैं आपका वा बास आपका से अभापका याथ वियंदे हैं आपके आपका से आप